हमें आप एक आपको डहीड मेरा नाम है एब occupर किया है। इन्डिया मेरे पाथ जानुब मेर्स प्रम उसनार के से पर बाल्यास के पहले-डिंटल उसमें और समक्रांचा खुल्डी सब्सक्राइब किया जव दर्दा ओप गने अक्यों यह rainbow एक acronym है जो मेरे content को बताता है so guys let me explain you how so guys यह rainbow का flower है जिसमें आपको मेरा content देखने को मिल रहा है R stand for religious activity I am devotee of Lord Krishna so guys मैं आपको बताऊंगे कि आप भगवान की भक्ती कैसे कर सकते हैं और साथ ही साथ मैं अपने कुछ personal experience share करूँगी जो मेरे साथ हुए है a stand for adventure activity इस section में मैं आपको adventure activity के experience को share करूँगी जैसे कि कोई नए place पर जाना किसी illustration पर tracking करना कुछ भी thrill और आपका पहला experience कैसा होता है I stand for international travel इस section में मैं आपको international table में किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और साथे साथ पैकिंग करते समय हमें किन-किन चीचों की ज़रत पड़ती है so guys next है and stand for nutritious diet yes actually guys I am nutritious freak मैं आपको बताऊंगी कि healthy diet में आप क्या-क्या खा सकते हैं और साथ ही साथ आपको home remedies भी दूंगी this is my favorite section B stand for beauty tips यहां मैं आपको बताऊंगी कि आप अपनी skin की care कैसे कर सकते हैं और बालों को कैसे long and strong बना सकते हैं O stand for origami यहां पर आप घर बैटे paper का use कैसे कर सकते हैं और guys मेरे पात बहुत सारे ideas हैं जो आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहते हूं table stand for womanly think यहां को छोटी छोटी वूमनली टिप्स जो रोज मर्रा के जिंदगी में काम आती हैं उसके बारे में हम बात करेंगी अगर आप लोगों को मेली वीडियो पसंद आएगी अगर आप लोगों को मेली वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना होने ओके गाइज बाए